भारत तरकार ने पिछले साल इसी तरह का एक आंकड़ा और दिया वो और भी दुख देता है कि हमारे भारत देश में 40,000 बच्चे हर साल अंधे हो जाते हैं विटैमिन A की कमी से अब 40,000 बच्चे अगर हर साल अंधे हो रहे हो विटैमिन A की कमी से तो इसमें शायद दवा की इतनी जरूरत नहीं जितनी एजुकेशन की जरूरत है जिस भारत में गाजर पैदा होती हो, जिस भारत में भरपूर दूद पैदा होता हो, जिस भारत में दही हो, जिस भारत में पनीर हो, जिस भारत में मुंफली हो, वहां के बच्चों को विटेमिन A की कमी हो जाए और वहां के बच्चे अंधे हो जाएं विटेमिन A की कमी से और वो भी एक दो नहीं 40,000 और इन आकड़ों में ध्यान यही दीजेगा कि सरकार के पास जो reported case हैं वो यह 40,000 बच्चों के अंधे होने के हैं प्रतिवर्श के यह 50,000 बच्चों के डाइरिया के मरने के cases हैं यह reported cases हैं अन-reported जिनकी दर्ज ही नहीं है कहीं कोई सूचना वो और भी बड़े हो सकते हैं तो यह दो आंकड़े पढ़कर तो मेरा दिल दहल गया कि जब भरपूर गाजर पैदा हो रही है और विटेमिन A की हर चीज इस देश में मिलती है बहुत सारे देश हैं दुनिया में जहां गाजर नहीं हो सकती बहुत सारे देश हैं जहां मुंगफली नहीं हो सकती बहुत सारे देश हैं जहां दूद नहीं है क्योंकि जानवर नहीं है बहुत सारे देश हैं जहां मक्खन नहीं है, दही नहीं है, पनीर नहीं है, क्योंकि उनके जानवरों की संख्या नहीं है, वहाँ पर विटैमिन एक कमी से हजारों बच्छे अंदे हो जाएं, तो एक बार को समझ में आता है, भारत जैसे देश में जहां परचुर भंडार है, सस्ती कीमत पर विटेमिन A उपलब्द है वहाँ अगर हजारों बच्चे 40,000 अदे हो जाएं तो ये बहुत धुक होता है धक्का लगता है दिल को आप इसमें बहुत बड़ी भूमिका निभा सकते हैं इस तरह की जो समस्याई हमारे देश में हैं इन में बहुत बड़ी भूमिका निभा सकते हैं विटेमिन C की कमी हो जाए हमारे भारत देश में तो आप जानते हैं कि इस देश में विटेमिन C का बहुत बड़ा श्रोत है आवला आसानी से उपलब्द है 10, 12, 15 रुपई किलो में आसानी से उपलब्द है जब सीजन आता है तब आप इसको एकठा करके रख सकते हैं और इसको सालों साल इस्तेमाल कर सकते हैं अपने पतंजली योगपीट की तरफ से तो आवले के कई उत्पादन है लेकिन लोग चाहें तो इसको अपने घर में ही तैयार करके हमेशा के लिए रख सकते हैं इतना बड़ा शुरूत है विटेमिन सी का अब हमारे पास प्रकरती ने दिया भगवान ने दिया विटेमिन एके शुरूत है विटेमिन B12 की तो भारत में कभी कमी नहीं हो सकती क्योंकि यहां के लोग जितने तरह की सबजियां खाते हैं जितने तरह के फल मौसमी फल खाते हैं सवाल ही नहीं उठता कि हमको विटेमिन B12 कभी कमी हो जाए ऐसे हमारे देश में प्रकरती के दौरा जो बहुत सारे समरुद पदार्थ हैं सस्ते हैं कीमत में आसानी से उपलब्द हैं हर जगे होते हैं सबसे बड़ी बात है कि आवला भारत में हर जगे आसानी से मिल जाता है गाजर भारत में हर जगे आसानी से मिल जाती है टमाटर हर जगे आसानी से मिल जाता है तो क्यों नहीं हम इनका हमारे मरीजों में हमारे देश के साधरन नागरिकों में प्रचलन बढ़ाएं और इस प्रचलन को हमारे देश में जितना ज़्यादा आप बढ़ा देंगे हमारे मरीजों की फालतू दमाओं पे निर्भरता उतनी कम हो जाए केल्शियम की कमी के आपके पास जितने सारे मरी जाते हैं और आप उनको केल्शियम के बहुत सारे शरोत बताते हैं और आप भारत में बहुत सारी सस्ती सस्ती चीजों से केल्शियम को उपलब्द करा सकते हैं सबसे आसानी से कैल्शियम हमारे यां उपलब्द है चूने के पत्थर के रूप में और चूने का पत्थर एक 50 पैसे का बजार से खरीदो पानी में डाल के उसको रखो तो इतना चूना बन जाता है कि साल दो साल पांच साल दस साल हम बहुत आसानी से अपने कैल्शियम की पूरे परिवार की जरूरत कम कर सकते हैं आप भारत के लोगों को एक छोटी सी बात कहिए विनमरता से मैं आपसे कहना चाहता हूँ को लोगों से कहिए कि कैल्शियम की कमी पूरी करनी है तो सेंडोस की गोलियां ले आते हैं कैल्शियम सेंडोस की सेक्डों रुपई की गोलियां आती है बिचारा गरीब आदमी तो सोच के ही परेशान हो जाता है फिर उसका खरचा बहुत बढ़ जाता है माताओं को अक्सर गर्बावस्था के समय में केल्शियम की गोलियां आप सब बताते हैं तो उनको इतना ही कह दीजिए कि चूना खाओ और लोगों से कहिए चूना लगाओ मत किसी को चूना खाओ चूना लगाने के लिए नहीं है खाने के लिए है ये चूना लगाने की जो आदत आ गई है हमें अंग्रेजों से सीख सीख कर हमने चूना लगाना सीख लिया सब को पहले कोई इस देश में किसी को चूना नहीं लगाता था अंग्रेजों के आने के बाद हमने चूना लगाना सीख लिया तो लोगों से कहिए चूना लगाओ मत चूना खाओ ये चूना खाने के लिए है बस इतना ही विनम्रता से कहिएगा कि तंबागू के साथ मत खाओ उसको खाना है तो दही में डाल के खाओ उसको खाना है तो दाल में डाल के खाओ उसको पीना है तो पानी में डाल के पीो मामुली सी मात्रा जीरे के दाने के बराबर गेहूं के दाने के बराबर दही में नहीं तो दाल में नहीं तो सबजी में नहीं तो पानी में आसानी से खाया जा सकता है और बहुत बड़ा केल्शियम का शुरूत है भगवान ने इतना बड़ा केल्शियम का शुरूत इस देश को दिया है शायद ही किसी देश में होगा वो चूने का पत्थर ही है जिससे हम सीमेंट बना रहे हैं वो चूने का पत्थर ही है जो बीसियों तरह के उद्योग में जा रहा है वो ही चूना हमारे मरीजों के केल्शियम की पूर्ती में बहुत बड़ी भूमी का निभा सकता है तो ये साधरन सी बातें आम आदमी के दिल दिमाग में बहुत जल्दी बैठ जाती है लेकिन आप कहेंगे तो जादा अच्छे से कोई दूसरा कहेगा ना तो कुतर करेगा तुम क्या डॉक्टर हो तुम को क्या मालूम है लेकिन जब कोई डॉक्टर उसको कह रहा है तो बहुत गहरा ही से एक तो परमपरा से आई हुई है बात चुना उसके दादा जी खाते थे, दादा जी के दादा जी खाते थे, वो भी खाते थे, देखा है उसने फिर आपने और जोड़ दिया उसमें कि ये केलशियम का सबसे बड़ा बंडार है तो बात तो पकी बैठ जाएगी उसके मन में फिर वो अपनी जीवन शैली को इस तरह से बना लेगा कि सेंडोज की गोलियां खाखा कर करोडों रुपए एक विदेशी कमपनी को देना क्योंकि आप जानते हैं सेंडोज जो है विदेशी कमपनी है उसके करोडों रुपए का धंदा सिर्फ ये गोलियों का ही है और ये धंदा हम भारतवासियों के अंजाने में गैर जानकरी में हो रहा है अगर ये जानकरी बढ़ जाए भारतवासियों की तो बहुत बड़ा काम आप सब मिलकर कर पाएंगे तो मेरा एक ही विनमर आपसे कहने का प्रयास है वो ये कि आप थोड़ा education, किसी भी patient को थोड़ी education दीजे, थोड़ी सिक्षा दीजे, सामन निग्यान उसको बताते जाएए, ताकि वो गंभीर बीमारियों से बचता रहे, अपने परिवार को भी बचाता रहे, बहुत दुख होता है कि भारत में 60-70% बीमारियां खराब पानी के कार अब मरीजों को और हमारे देश के सभी साधरन नागरिकों को ये बताया जा सकता है, कि भाई पानी को ठीक करके पीओ, उबाल करके पीओ, चान करके पीओ, इसकी गंदगी से आप इतनी बीमारियों से परेशान हो, डाइरिया तो आप जानते हैं कि खराब पानी से ही होता ह है जा तो आप जानते हैं खराब पानी का ही दुश्परिनाम है, आप तो जानते हैं लीवर की कई सारी बीमारियां, बहुत सारे गंदे पानी के कारण, खराब पानी के कारण हैं, तो ये साधरन साधरन सी बात हैं, हमारे मरीजों को ध्यान में आप लाते रहें, और उनको थोड़ा एडुकेट करते रहें सिक्षित करते रहें तो बहुत बड़ा काम आप सब कर सकते हैं